तो ऐसे छोटे मोटे आप जो भी क्रियेटिविटी आप है ना इनको दिखा सकते हो और यह आपको और साइडों में आप टायर देख सकते हो इधर भी यह टायर रखें यह टायर अकेला अकेला नहीं रखें मैंने इन तिनों चारों टायरों को अटैच किया हुआ है हेलो एक नई वीडियो में आपका स्वागत है आज मेरा आखरी दिन है वोलंटियरिंग का इस जगह का तो मैं आपको सब कुछ दिखाऊंगा जो जो मैंने पेंटिंग वगारा है सब कुछ किया और अभी मैं स्विमिंग पूल के नजारे ले रहा हूं आप देख सकते हो क्या जबर्दस जगह हैं यहां पर और अभी अगर मैं आपको लोकेशन बताऊं तो मैं अभी हूं जांबिया के अंदर सिया वंगवा नाम का एक टाउन है जहां पर की एक इगल्स रेस्ट रिजोर्ट है जहां पर की मैं वोलंटियरिंग कर रहा था पिछले साड़े तीन हफतो से तो मतलब लगबग मालो एक महीने से मैं यहीं था और जो जो मैंने यहां पर वोलंटियरिंग में काम किया है वो मैं सब कुछ आपको आज दिखाऊंगा जो पेंटिंग मैंने किया है जो चीज यहां पर बनाई है सब कुछ मैं आपको आज दिखाने वाला हूं इस वीड दिखा दूँ जो मैंने बनाया यहां पर यह देखो यह जो टायर है सारे इनके पास पड़े थे यह पिछे जो भी है यह मैंने पूरा स्टक्चर त्यार किया है मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूं कि कैसे त्यार किया है यह जो आप बोक्स जो देख रहे हो सामने लगे हुए है ये फ्रीज है ये फ्रीज पुराने तूटे फूटे इनके पास फ्रीज पड़े थे तो मैंने क्या किया इनको रखके इन में मिट्टी डालकर इनको मिट्टी से भर दिया और फिर सारे फ्रीजों को एक चीज से अटैच कर दिया ताकि ये आगे को खिशके ना ठीक ह और साइडों में आप टाइर देख सकते हो, इदर भी ये टाइर रखे है ये टाइर अकेला अकेला नहीं रखे है मैंने इन तिनो चारों टाइरों को अटैश किया हुआ है ताकि कोई बंदा आए तो अकेले टाइर पाए ना इनके पास कुछ समान पढ़ा था तो मैंने ये लकड़ी का ये यूज करकर इसको पीछे से बना दिया और ये जो उपर जो चीज लगी हुई है ये ब्राउन ये इनके पास वेस्ट माटीरियल पढ़ा था जैसे कि ब्ल्यू कलर में इसको पेंट कर दिया और इसके आगे अभी मैं लिखूँगा इगल्स रेस्ट रिजोर्ट ताकि ये जो इगल्स रेस्ट रिजोर्ट बड़ा बड़ा यहां से बाकी क्योंकि बहुत से लोग बोट लेकर इदर उदर ट्रेवल करते हैं वहां से ये दूर से इगल्स रेस्ट सब को दिख सकें और मैं दिखाता हूँ मैंने क्या किया ये जैसे आप पॉल देख रहे हो जिस पे सभी का सभी जो लोग आते हैं यहां पर अपना अपना बोड बनाते हैं तो यहां पर कोई भी इंडिया का बोड नहीं था तो मैंने क्या अब आप देख लो सबसे अच्छा कौन सा लग रहा है सब देख लो आप सारे के सारे आपको दिख रहा होगा तो अब आपको मैं दिखाता हूँ नहीं दिल्ली गा ये देखो सबसे अच्छी राइटिंग में मैंने लिखा हुआ है तो ठीक है ये चीज और मैं आपको एक चीज और दिखाता हूँ जो मैंने यहां पर सबसे अच्छी जो त्यार की है वो मेरी फ्रेंड के साथ मिलकर वो मैं दिखाता हूँ वो बड़ी जबरदस्त है क्योंकि वो जगह कोजी कोरनर नाम की एक जगह है जिसमें मैंने उसको बिलकुल अच्छे से त्यार कर दिया जो कि बिलकुल गंदी बड़ी थी वो भी मैं वीडियो में डाल दूँँआ कि कैसी पहले थी और अब कैसी हो गई है वो भी मैं आपको दिखा दूँँगा यहां पर चलो उपर चलते हैं आपको कोजी कोरनर दिखाता हूँ यह जो आप सामने देख रहे हो ना यह शैले नमबर 9 है और इसमें तेरा अगस्त को कोई इंडियन कपल आ रहा है जिसकी शादी है तेरा अगस्त कोई और वो हनीमून के लिए इदेर आ रहा है तो इसके लिए हम यह ना कोजी कोरनर है यहां का वो हम त्यार कर रहे हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ यह इसको पेंट कर रही है मेरा काम है कि इसमें यह पत्थर डालने ताकि यह मिट्टी जैसा ना दिखे क्योंकि यहांपर काफी मिट्टी है तो यह बीच से उठा कर पत्थर मैंने वो रख्यू हुई है चलने उससे च्हान कर मिट्टी अलग निकल जाती है निकल यह पत्थर बकेट में डालके यहांपर डालने है और इसका काम है पेंट करना हुँ हमारा दोनों का यह काम है कि इसको अच्छे से त्यार करना ताकि अच्छा लगे बस वही काम हम कर रहे हैं देखो ऐसे काम आपको करने पड़ते हैं वुलेंटियरिंग जब आप करते हैं यह देखो यह लिखाया कोजी कोर्नर अभी मैं आपको दिखाता हूं कोजी कोर्नर यह देखो सकते हुआ भाई आपके बिलकुल सामने हैं यह जगाना इतनी मिटी में भरी हुई थी बिलकुल यहां पर कच्छा गंद पड़ा हुआ था तो मैंने का यार इतनी अच्छी जगह है इसको त्यार करते हैं मैंने पहले यह जो फटे रखे हैं इनको अच्छे से पेंट किया यह गद्दे यहां पर लाके रखे यह जो टाय रखे इनको पेंट किया यह टेबल कलीन किया यह जो प्लांट है यह तीनों मैंने लगाए य और यहां तक की जो यह आप सामने पेंटिंग देख रहे हैं और रिलेक्स वाली यह भी मैंने ही बना कर यहां रखिए और यह पोदा यह पोदा भी मैंने ही लगाया है यह भी वही जो परदे हैं यह बहुत गंदा सा पोड था लोहे का तो मैंने क्या किया इसको इस परदे के पहले एक दो वेब साइट पे था एक यहां पर के जांबिया की लोकल वेब साइट सफारी पे था लोग क्या है कि जो भी फोरण से आता है ना उनको सफारी के बारे में थोड़ी पता है वो booking.com या फिर होस्टल वर्ल या इन वेब साइट से होटल बुकिंग करते हैं तो इनको पता नहीं था booking.com के बारे में तो मैंने इनको booking.com पे रजिस्टर करवा के दिया और आपको मैं उदर camping site में आपको पहले मैंने दिखाई थे ना camping site में काफी मैंने पत्थर चलो मैं आपको वहाँ जाकर दिखाई देता हूँ यह देखो यहां से इनकी camping site शुरू होती है तो यह camping वाला जो sign है यह भी मैंने भणाया वुए यह देखो यह किये हो क्लर में पेंट कर रहा था मैंने लिख दिया कैम्प लंबर वन इसमें मैं अकेले ने क्या जो मेरीा विवह मेरे साथ थी उसने ये ने इनको इस color में paint करके थोड़ो थोड़ो ये कर दिया और ये जो dust भी नहीं ये भी मैंने paint किया ये सारी चीज्जें ये काम होते हैं जैसे इनकी साथ camping साइट साथ है तो साथ camping site सब के मैंने number लगा दी है पहले number नहीं लगे वोग थे लोग क्या है confused हो जाते थे कि कौन सी site हमारी है कौन सी नहीं तो ये मैंने सब काम किया है तो यही काम है बस यही मैं कहता हूँ कि volunteer करने में यही फाइदा है आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है क्रियेटिविटी आती है बस आप बंदा फ्री में रहना मिल जाए खाने को मिल जाए फ्री में दूसरे देश में और उसमें थोड़ा बहुत सीखने को भी मिल जाए तो अब इससे ज़दा क्या ही होगा आप देखो छोटे छोटे काम होते है जैसे अब ये जैंट्स का साइन मैंने बना दिया यहाँ पर अब बात पता है क्या लोग वोलेंटियर को क्यों बलाते है वो चीज मैं आपको बताता हूँ क्या होता है कि अब ये देखो छोटा सा जैंट्स का साइन है इनका पुराना हो गया इसको रंग करना है अब इसको रंग करने के लिए कोई बंदा पेंटर को थोड़ी बुलाएगा अब painter को बुलाएगा तो कोई बड़ा काम हो, कोई पूरी दिवार या कुछ और paint करना हो, तब बुलाते हैं न, painter को ऐसे तो नहीं है कि कोई भी काम के लिए, छोटे मोटे काम के लिए painter को बुला लिया, इसलिए ये volunteer hire करते हैं ताकि ये छोटे मोटे काम volunteer कर सके, साथ में हम फ्री में रहने को दे देंगे, इनका कुछ खर्चा नहीं लगेगा, और इनके छोटे मोटे जो भी काम होते हैं, वो हो जाती है, अब ये देखो, ये इनकी kitchen है, अब यहां पर ये electricity box था, तो मैंने सोचा, ये electricity का sign बना देते हैं यहां पर, और ये यहां पर मैंने एक पत् होते हैं, तो ऐसे ही काम होते हैं, बस कोई paint कर दिया, कभी कुछ कर दिया, और इनके घर के लिए मैंने हमक भी बनाए थे, दो हमक बनाए थे, वो मैंने वहां रखे हुए, उन्होंने अपने घर पे लगाए हुए, बस ये काम होते हैं, इसलिए मैं कहता हूं कि आप सब लो कि यहां पर यह स्टोन मैंने रखे हूँ है तो यह लोग मुझे याद करेंगे कि एक इंडिया से बंदा आया था वो यह चीज बना के गया है और मुझे भी क्या फील होगा कि हाँ मैंने इस देश में काउच बनाया था मेरे लिए स्टोरीज होगी अलग अलग देश में तो बस इसी लिए मैं ऐसे ट्रैवल करना चाहता हूं कि बहुत से लोग यूट्यूबर्स जो है वो वीडियो बना रहे हैं वो ऐसी वीडियो बना रहे हैं जिसमें कि आपको बहुत पैसा स्पेंड करना पड़ता है ठीक है यार आप करो मेरे को कोई डाउट नहीं है जैसी वी में रहना बस और इससे ज़्यदा क्या चाहिए बन्दे को यार आप यह तो है नहीं कि टोटली फरी आपको कुछ तो स्पेंड करना ही पड़ेगा घर से निकलने के लिए कुछ तो करना ही पड़ेगा आप घर पे भी तो खाना खाते हो तो उसके लिए भी तो पैसा लगता एक सिंगल रुपया भी एक महीने में हाँ जितना मेरा लगा वीजा का मालो मेरा यहां पर 25 डॉलर का वीजा था इसका 25 डॉलर वो लग गए तो यही मालो मेरे टोटल इस देश में अब तक कर लगे होंगे मालो दो चार से पांच हजार रुपे बड़ी मुश्किल से एक मह अगस्त और 19 अगस्त और 3 स्तंबर तक मैं लिविंग स्टोन में रुकूंगा फिर वहां से मैं जिंबाबे चला जाओंगा बस और जिंबाबे भी मेरे पास वोलंटियर का उप्शन पहले से मिला हुआ है तो मेरे को कोई टैंशन लेने की जूरत नहीं है तो यही चीज़े कि मैंने वीडियो बनाई थी मैं फिर भी काउट सर्फिंग करता था वाँ पर जो लोग कहीं ही देश में जाके होटल में रुकते हैं मैं कसम से कह रहा हूं बहुत पैसा लगता है उस चीज़ का लेकिन वोलंटियरिंग के साथ कोई पैसा नहीं ले गया इसलिए मैं बोलता मैं अभी जा रहा हूं अभी पांच मिनट के बाद इस वीडियो को खतम करने के बाद और कितने रुपे में जीरो रुपे में और वो बोट का प्राइज कितना है थीन सो ख़चा बारा सो रुपे की ट्रिप है वो यह मतलब 10 गंटे की ट्रिप 12-100 रुपे की और जो मैं कर रहा हूं free और तीसरी बार जा रहा हूं बोट पर पहले दो बार जा चुका तो भाई मैं मोटिवेट करना चाहता हूं ठीक है वह से लोग बोलेंगे कि तेरी वीडियो तो कोई देखते नहीं है मैं कहता हूं कि यार मत देखो तुम्हारा ही नुकसान है ठीक है मैं तो मेरा तो चली रहा है काम चार पांच जार रुपे मेरे महीने के लगते हैं इतना तो बंदा कहीं न कहीं से जुगाड़ी लेता है इतना तो मेरा यूट्यूब से भी आ जाता है हम तो चलो भाई आपकी मर्जी है मेरी सला मानो ना मानो आज की वीडियो में बस इतना ही आज आखरी दिन रहा मेरा यहां पर बड़ा मैंने इंजोई किया जो आपने लास्ट वीडियो देखी थी मैं डैम के अंदर गया था वो भी आज की दिन की वीडियो है आज मैं बोट जा रहा हूं डैम मैं आज दूसरी बार देख लूँगा पहले मैंने डैम के अंदर से देखा उपर से देखा अभी पानी से भी देख लेंगे तो चलो चलते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर वीडियो पसंद आई है तो व जालवाल